Subject Go में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि विंडो में अपडेट सिस्टम जो होता है ऑटोमेटिक, उसको आप कैसे ऑफ कर सकते हैं और अपने विंडो को जो है आप बचा सकते हैं, ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप कोई पुराने वर्जन का विंडो यूज़ कर रहे हैं, जैसे एक्स पी सेवन, एट, एट पॉइंट वन, और इन सब का एक नया वर्जन आ चुका है जो कि है विंडो 10। तो अगर आप पुराने विंडो को नए विंडो में चेंज करेंगे तो उसके लिए आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है, लाइसेंस की नहीं है, और उसके बावजूद अगर आप उसको अपडेट करते हैं तो आपका जो विंडो है वो स्लो हो जाएगा, क्योंकि उसमें जो एक बग सिस्टम जो है वो आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे जानते हैं कि कैसे आप उसको ऑफ कर सकते हैं और विंडो को बचा सकते हैं। जैसे अगर अभी आप ध्यान दें तो मेरे कंप्यूटर में यहाँ पे विंडो 7 है और मैं इसको अपडेट नहीं करूँगा, इसलिए अपडेट नहीं करूँगा क्योंकि मैं जो है इसको अगर अपडेट करता हूँ तो ये विंडो 10 बन जाएगा, लेकिन मुझे यूज़ करना है 7। तो ऑटोमेटिक अपडेट सिस्टम जो है आपके विंडो में ऑन होता है जब आप विंडो इंस्टॉल करते हैं, तो उसको जो है ऑफ़ करना पड़ेगा, वरना नेट जैसे ही ऑन होगा कंप्यूटर में तो ये अपडेट लेने लगेगा, कुछ फाइल जो है इसमें डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद आपका विंडो जो है स्लो हो जाएगा, बहुत धीरे काम करेगा। तो आइए जानते हैं कि कैसे आप इसको जो है ऑफ़ कर सकते हैं अपडेट सिस्टम को। तो देखिए अपडेट सिस्टम ऑफ, ऑफ करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। नीचे यहाँ पे कंप्यूटर में टास्क बार में जाना है, यहाँ राइट साइड में देखेंगे आप बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जाना है आपको, ये फ्लैग का आइकन दिख रहा होगा, ये होता है आपका विंडो नोटिफिकेशन। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख के आता है ओपन एक्शन सेंटर, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपके विंडो में नोटिफिकेशन आता है वो सभी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाया जाता है। यहाँ पे ये इस तरह का हो सकता है, ठीक है, या हो सकता है ये आपको ऑप्शन ना दिखे, लेकिन यहाँ पे जो है ये ऑप्शन ध्यान रखना है आपको, ठीक है। यहाँ पे लिखा है चेंज सेटिंग, यहाँ पे जाना है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आता है। एक आता है कि जब विंडो का अपडेट मौजूद होगा यानी कि अवेलेबल होगा तो ऑटोमेटिक वो जो है अपडेट करके इंस्टॉल हो जाएगा। दूसरा है आप चूज़ कर सकते हैं कि जब आपको ज़रूरत हो तभी आप जो है अपडेट करें अपने ज़रूरत के अनुसार। तो मैं जो है ये नीचे वाला ऑप्शन जो है इसको चुनूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे अपडेट जो है वो बंद करना है सिस्टम। तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, लेट मी चूज़, इस पर क्लिक करिए और देखिए यहाँ पे आ जाता है कई ऑप्शन। आप देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट में आ रहा है इंस्टॉल अपडेट ऑटोमेटिकली, ये अपने आप इंस्टॉल होगा, ये जो है ये भी अपने आप है, और ये जो है ये तीसरा ऑप्शन जो है ये है उसके लिए जब आप इंटरनेट चला रहे होंगे तो आपको एक नोटिफिकेशन आएगा कि हाँ इस विंडो का कोई अपडेट आया है, अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ओके कीजिए। लेकिन मुझे ये अपडेट नहीं लेना है बिल्कुल भी नहीं, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा नेवर चेक फॉर अपडेट, यानी कि कभी भी अपडेट आए इस विंडो का तो मुझे इसकी जानकारी न मिले, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। और इन दोनों ऑप्शन पर से भी टिक हटा दीजिए ताकि कोई भी अगर नया बंदा आपके कंप्यूटर यूज़ कर रहा है तो वो गलती से भी कहीं ये विंडो को अपडेट ना करे, ठीक है। इन दोनों ऑप्शन को अनचेक कर दीजिए, उसके बाद ओके कीजिए।
ये हो गया सेटिंग कंप्लीट। तो इस तरह से अपने विंडो को आप ऑटोमेटिक ऑफ होने से बचा सकते हैं, यानी कि आप ये विंडो ऑटोमेटिक जो है अपडेट नहीं होगा और आपका विंडो स्लो भी नहीं होगा। जो विंडो आप यूज़ कर रहे हैं वही विंडो रहेगा आपके कंप्यूटर में और जो है काम उसी तरह का होगा। अगर ये ऑटोमेटिक अपडेट होता है तो उसमें क्या है, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाता है, विंडो का स्पीड जो है वो स्लो हो जाता है, क्योंकि अगर लाइसेंस आप डालेंगे नहीं तो वो अपडेट पूरी अच्छी तरह से होगा नहीं कंप्लीट, और अपडेट पूरा नहीं होगा तो विंडो सही से काम नहीं करेगा। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like और शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।